Hello everyone, welcome to success with Rai academy. सामान्य अध्ययन की जो हम प्रैक्टिस सीरीज चला रहे हैं उसमें आज हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर दो है और इसमें हम आर ओ ए आर ओ के लिए जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उसमें अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमिक की क्लास आज हम लेंगे और इसमें भारत में आर्थिक नियोजन किस तरीके से किया गया था, योजना आयोग की स्थापना, उसके बाद नीति आयोग की स्थापना में, यानी कि इन दोनों परियोजनाओं से संबंधित जितने भी प्रश्न आरओ और ARO के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उन सभी को हम इसमें समाहित करेंगे। 50 क्वेश्चन लगभग हम इसमें लेंगे और ये वन लाइनर के तौर पर होंगे और उसके आंसर मैं बताते जाऊंगा। इन सभी क्वेश्चंस को आप हमारी वेबसाइट पर भी जाकर पढ़ सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक क्लास की तरह आप इसे अटेंड करेंगे। अब देखिए इस बार क्या किया है मैंने कि जो आंसर है, जैसे पिछली बार आपने देखा होगा कि येलो कलर में मैंने हाईलाइट किया था तो उसमें बहुत टाइम लग रहा था, तो मैं उस टाइम को बचा, मैंने बचाया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन दे सकूं, क्योंकि एडिट भी मैं ही करता हूं, तो जितना ज़्यादा मेरा समय बचेगा उतने ज़्यादा मैं आपके लिए क्वेश्चन ला पाऊंगा। तो आप भी थोड़ा सा इसमें एडजस्ट करिएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं कि वर्ष 1934 में प्रकाशित प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया, ये बुक है, पुस्तक का नाम है भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था, इसका हिंदी अर्थ है। पुस्तक के लेखक कौन थे? इसके लेखक थे sir M Visvesvaraya. Sir M Visvesvaraya. इसको इंग्लिश में प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया बोला जाता है और हिंदी में इस पुस्तक को भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था। ये बुक कई बार एग्जाम में पूछी गई है और आज भी ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था? इसका राइट आंसर होगा हरिपुरा अधिवेशन उन्नीस सौ तिरासी, 1983। थर्ड नंबर है, राष्ट्रीय नियोजन समिति का अध्यक्ष कौन था जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी? उसके अध्यक्ष कौन थे? उसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है, वर्ष 1944 में मुंबई के आठ प्रमुख उद्योगपतियों द्वारा प्रस्तुत की गई योजना क्या कहलाती है? मुंबई प्लान। उस समय बंबई प्लान इसे बोला गया था। पांचवा है, फिफ्थ नंबर है, आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन का उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? इसका आंसर होगा सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में। सिक्स नंबर है, योजना आयोग का गठन कब किया गया था? कई बार पूछा गया है और आज भी ये इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर होगा 15 मार्च, 15 मार्च 1950 में। सेवेंथ नंबर पर आते हैं कि किस समिति की संस्तुति यानी कि सिफारिश पर योजना आयोग का गठन किया गया था? केसी नियोगी समिति की सिफारिश पर। केसी नियोगी समिति की सिफारिश पर योजना आयोग का गठन किया गया था। योजना आयोग किस प्रकार का निकाय है? ये गैर संवैधानिक एवं परामर्शदात्री निकाय था।
जो अब नीति आयोग हो गया है। योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री। और उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे। अब नीति आयोग बन गया है योजना आयोग के स्थान पर, तो उसके भी अध्यक्ष आज भी प्रधानमंत्री होते हैं। तो इस समय के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, वही नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है टेंथ नंबर, योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का क्या नाम है? अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और उपाध्यक्ष थे गुलजारी लाल नंदा, जो कि उप प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट है यानी ग्यारहवां नंबर है, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना गैर संवैधानिक निकाय के रूप में कब की गई थी? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को, 1952 को। बारहवां नंबर है कि योजना आयोग द्वारा प्रस्तावित योजनाओं को कौन सी संस्था अंतिम रूप में स्वीकृति देती है? राष्ट्रीय विकास परिषद। थर्टीन नंबर है, नीति आयोग नामक संस्था कब अस्तित्व में आई? 1 जनवरी 2015 को। नीति आयोग का पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था। यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान नीति, एन I T I नीति। फिफ्टींथ नंबर पर आते हैं कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री, जैसा मैंने आपको बताया। सिक्सटीन नंबर है, नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया पहले उपाध्यक्ष थे। नेक्स्ट है, नीति आयोग की अधिशासी परिषद में किसे शामिल किया गया है? सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल, क्योंकि जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं उनका मुखिया उपराज्यपाल होता है। वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? Doctor Rajiv Kumar. Nineteenth number है, इस क्वेश्चन को आप चेक कर लीजिएगा क्योंकि ये उस समय जो आया था वहाँ से इसको लिया गया है, तो आप इसको चेक कर लीजिएगा। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? डूमर समृद्धि मॉडल। डूमर समृद्धि मॉडल। ये जो 19 नंबर है यहाँ पर डूमर नहीं डोमर होगा, डोमर, डोमर समृद्धि मॉडल। बीसवां नंबर है कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम एवं राष्ट्रीय प्रसार सेवा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत प्रारंभ किया गया था? प्रथम पंचवर्षीय योजना जो उन्नीस सौ इक्यावन से 1955 तक चली थी। इक्कीसवां नंबर है, वित्तीय पंचवर्षीय योजना 1956 से 1961 किस मॉडल पर आधारित थी? ये थी पीसी महालनोबिस मॉडल। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किन इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी? राउरकेला जो कि उड़ीसा में है, भिलाई जो कि छत्तीसगढ़ में है और दुर्गापुर जो कि पश्चिम बंगाल में है। इनकी स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना में की गई थी।
नेक्स्ट है, तीसरी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? वर्ष 1956 से 1961। आत्मनिर्भर एवं स्वयं अर्थव्यवस्था का मुख्य उद्देश्य किस पंचवर्षीय योजना में रखा गया था? तीसरी पंचवर्षीय योजना जो 1956 से 1961 तक चली थी। पच्चीसवां नंबर है कि वर्ष 1964 में Bokaro Bokaro iron and steel industry की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? रूस के सहयोग से की गई थी 1964 में। छब्बीसवां नंबर है कि भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब की गई थी? ये की गई थी वर्ष 1965 में, 1965 में। सत्ताईसवां नंबर है कि किन पंचवर्षीय योजनाओं के मध्य तीन वर्षीय योजनाओं का अवकाश था? 1966 से 1969 तक अवकाश था, वो था तीसरी और चौथी पंचवर्षीय योजना के मध्य में। अट्ठाईसवां नंबर है, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? वर्ष उन्नीस से उन्नीस सौ सड़सठ तक। अट्ठाईसवां है, सॉरी उनतीसवां क्वेश्चन है कि चौथी पंचवर्षीय योजना जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर से 1974 तक चली थी का प्रारूप किसने तैयार किया था? डॉक्टर आर गॉडगिल ने, आर गॉडगिल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत किया गया था? ये चौथी पंचवर्षीय योजना में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था और चौथी पंचवर्षीय योजना थी हमारी उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर 1974 तक, 1974 तक। उसके बाद आते हैं इकतीसवें नंबर पर कि पंचवर्षीय योजना 1974 से उन्नीस का मुख्य उद्देश्य क्या था? इसका मुख्य उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता प्राप्त करना। बत्तीसवां नंबर है कि न्यूनतम अवकाश आवश्यकता कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? वर्ष 1974 में की गई थी। तैंतीसवां क्वेश्चन है कि वर्ष 1978 में प्रस्तुत की गई अनवरत योजना का प्रतिपादन किसने किया था? इसका प्रतिपादन किया था गुन्नार मॉडल ने, गुन्नार मॉडल ने। फिर है चौंतीसवां नंबर की अनवरत योजना को भारत में लागू करने का श्रेय किसे जाता है? प्रोफेसर डी टी लकड़वाला को, प्रोफेसर डी टी लकड़वाला को। पैंतीसवां नंबर है किस पंचवर्षीय योजना में छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण 1980 में किया गया था? ये थी छठी पंचवर्षीय योजना जो 1980 से उन्नीस तक चली थी, इसमें छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ये सभी क्वेश्चन आए हुए हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं और आज भी पूछे जा सकते हैं। छत्तीसवां नंबर है कि सातवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस से 1990 के अंतर्गत सिडबी सॉरी सेबी भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड यानी सेबी की स्थापना की गई थी। अप्रैल 1988 में सेबी की स्थापना हुई थी, सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुई थी। सातवीं पंचवर्षीय योजना चली थी उन्नीस से लेकर 1990 तक। सैंतीसवां है कि आठवीं पंचवर्षीय योजना जो उन्नीस सौ बानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे तक किस मॉडल पर आधारित थी? जॉन डब्ल्यू मूलर मॉडल पर, जॉन डब्ल्यू मूलर मॉडल पर।
अड़तीसवां नंबर है, भारत विश्व व्यापार संगठन का सदस्य कब बना? एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को। किस पंचवर्षीय योजना को मानव विकास के सारे विकास प्रयासों का सार तत्व माना जाता है? आठवीं पंचवर्षीय योजना को। आठवीं पंचवर्षीय योजना को। नेक्स्ट पर आते हैं। भारत में आर्थिक सुधार, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की घोषणा कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में, जब राजीव गांधी की सरकार थी और जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह, वो उस समय वित्त मंत्री थे। इकतालीसवें नंबर पर आते हैं कि उद्योग के विकास के लिए सेबी की स्थापना कब की गई थी? 1990 में। सिडबी की स्थापना कब की गई थी? 1988 में। उसके दो साल बाद स्थापना कर दी गई सेबी की। चलिए नेक्स्ट, सॉरी यहाँ पर मैं गलत बता गया, सेबी की स्थापना 1990 में की गई थी। बयालीसवां नंबर है, पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सत्तानवे से 2002 का मुख्य उद्देश्य क्या था? सामाजिक न्याय और समानता के आर्थिक समृद्धि। तिरालीसवां नंबर है, दसवां, दसवीं पंचवर्षीय योजना जो कि 2002 से 2007 तक में साक्षरता दर को वर्ष 2007 तक कितने प्रतिशत तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया था? 75 प्रतिशत तक, जो कि हासिल नहीं हो पाया था। चौवालीसवां नंबर है कि दसवीं योजना, दसवीं पंचवर्षीय योजना में लक्ष्य प्राप्ति दर आठ प्रतिशत निर्धारित की गई थी, किंतु कितना प्राप्त रहा? सात दशमलव छह प्रतिशत, पॉइंट फोर से हम पीछे रह गए थे। पैंतालीसवां नंबर है, सामाजिक सेवाओं का सर्वाधिक व्यय किन योजनाओं में किया जाता है? किया गया दसवीं और ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में किया गया था सामाजिक सेवाओं पर सर्वाधिक व्यय, यानी सोशल वर्क पर, सोशल सर्विस पर। छियालीसवां नंबर है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012 का मुख्य उद्देश्य क्या था? तीव्रता और अधिक समावेशी विकास। सैंतालीसवें नंबर पर आते हैं कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में कितने आईआईटी स्थापित किए जाने का प्रस्ताव रखा गया था? आठ आईआईटी स्थापित करने का प्रस्ताव रखा गया था। अड़तालीसवां नंबर है कि शिक्षा के क्षेत्र के लिए ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की विषय वस्तु क्या थी? अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा। अनिवार्य प्रारंभिक शिक्षा, ये ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में शिक्षा के लिए एक विजन रखा गया था। उनचासवें नंबर पर आते हैं, बारहवीं पंचवर्षीय योजना, जो कि कह सकते हैं आप अंतिम पंचवर्षीय योजना थी, 2012 से 2017 का मुख्य केंद्र बिंदु क्या था? इसका मुख्य केंद्र बिंदु था तीव्रता, संपोषणीय और अधिक समावेशी विकास। पचासवां नंबर है कि बारहवीं योजना में सामाजिक सेवा में पर्याप्त वृद्धि हुई है, इसमें किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान होगा? यहाँ पर था योगदान शिक्षा क्षेत्र और उसके बाद स्वास्थ्य क्षेत्र का।
तो ये आज के यानी कि प्रैक्टिस सेट नंबर टू के 50 क्वेश्चन थे और ये सभी क्वेश्चन योजना आयोग से संबंधित थे, यानी इकोनॉमिक पोर्शन था ये, और सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके थे। उत्तर प्रदेश सचिवालय के जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं या फिर पीसीएस के, आरओ के, ARO के, तो उसके लिए ये इम्पॉर्टेंट अभी भी हैं। आप ज़रूर इसको, इस वीडियो को अगर एक दो बार और देखेंगे तो आपके लिए एक रिवीजन का कार्य होगा और बार-बार इसे आपको देखना नहीं पड़ेगा। और इस वीडियो को आप लिंक पर जाकर भी देख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर कोई सुझाव है तो भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।